हेलो एवरीवन, आज से नेट यूजीसी एग्ज़ाम की रजिस्ट्रेशन जो है वो स्टार्ट हो गई है, इसलिए मैं ये वीडियो आपके लिए लेकर आई हूँ जिसमें आपको बताऊंगी क्या प्रोसीजर है रजिस्ट्रेशन फॉर्म को फिल करने का, कितनी फ़ीस है और क्या-क्या नोटिफिकेशन आई है। ठीक है जी, तो आप जल्दी से जल्दी रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिल कर दीजिए, क्योंकि अगर आप रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिल करेंगे फिर ही फीलिंग आती है कि हाँ अब हमने पढ़ना जो है स्टार्ट कर देना है। तो देखते हैं क्या प्रोसीजर है फॉर्म फिल करने का। सबसे तो पहले आपने एनटीए सर्च कीजिए तो सबसे ऊपर उसकी ऑफिशियल वेबसाइट आ जाती है N T A dot A C dot in, national testing agency की ये ऑफिशियल वेबसाइट है। यहीं पर जाकर आप अपना फॉर्म फिल करेंगे। तो आइए इसको क्लिक करते हैं। तो हमारे पास एक और, एक और खुल जाती है विंडो। यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करते हैं, स्क्रॉल कर कर बिल्कुल लास्ट वाला ऑप्शन जो है आपके पास आएगा, college university teaching and fellowship. तो यहाँ पर आपने क्लिक करना है। जब आप इस लिंक पर क्लिक करोगे तब आपके पास फिर से कुछ ऑप्शंस आएंगे। यहाँ पर आप देखोगे कि कॉलेज यूनिवर्सिटी वाला जो ऑप्शन है वो हाईलाइटेड है। क्यों? क्योंकि इसकी रजिस्ट्रेशन जो है वो स्टार्ट हो गई है। तो यहाँ पर आपने इसको क्लिक करना है। जब आप इस लिंक के ऊपर क्लिक करते हैं तब आपको नीचे स्क्रॉल करना, इसकी इन्फॉर्मेशन आएगी। इसमें बताया गया है कि ये कौन सा एग्ज़ाम है, एलिजिबिलिटी के क्राइटेरिया क्या है, ये सारी चीज़ें हैं। अगर आपको ये पढ़ना है तो आप इसको पढ़ भी सकते हैं आराम से। फिर रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन आता है बिल्कुल एंड में। उस रजिस्ट्रेशन के ऑप्शन को आप क्लिक करोगे, फिर से एक नई विंडो आएगी और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा फिल एप्लीकेशन फॉर्म, इस पर क्लिक करना है। फिल एप्लीकेशन फॉर्म पर आप क्लिक करते हो तो दो ऑप्शंस आएंगे, new candidate registration, already registered candidate sign in. अभी तो रजिस्टर आपने नहीं किया होगा क्योंकि आज ही ये पोर्टल जो है वो खुला है, आज ही ये ऑप्शन आई है। तो आपने किस पर क्लिक करना है, अप्लाई फॉर UGC-NET दिसंबर 2018। उसके बाद सारी इन्फॉर्मेशन आ जाती है कि ये एग्ज़ाम जो है ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा, ये बताया गया है। साथ में फ़ीस स्ट्रक्चर बताया गया है। फ़ीस एक बार चेक कर लेते हैं। जनरल कैटेगरी के लिए 800 है और ओबीसी के लिए जो है वो 400 है। फिर उसके बाद एससी एसटी के लिए 200 है। तो यहाँ पर एक गुड न्यूज़ है, पिछले साल जो है, पिछले एग्ज़ाम में थाउजेंड रुपीज़ फ़ीस थी और इस बार एट हंड्रेड है, तो ये एक आपका बेनिफिट हो गया। फिर उसके बाद पूरा स्टेप बताए गए हैं, स्टेप एक्सप्लेन किए गए हैं कि आप किस किस तरह से एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। आपको एक स्कैंड फ़ोटो भी चाहिए, तो आपसे मैं रिक्वेस्ट करूँगी कि आप फॉर्म फिल करने से पहले ऑलरेडी अपने लैपटॉप वगैरह पर स्कैंड इमेज करके रखिए, अपने सिग्नेचर्स को भी स्कैन करके रखिए और उसे ही अपलोड कर देना, ठीक है। उसके बाद पासवर्ड के लिए बताया है क्या-क्या चीज़ें आपकी होनी चाहिए, तो इस सारी इन्फॉर्मेशन को अच्छे से पढ़ लीजिएगा। बिल्कुल एंड में एक इन्फॉर्मेशन है, आई हैव डाउनलोडेड इंफॉर्मेशन, कि मैंने ऊपर वाली इन्फॉर्मेशन को डाउनलोड कर लिया है, रीड कर लिया है, उसको समझ लिया है। इसके ऊपर आप टिक करेंगे पहले, देन यू विल प्रेस, फिर आपने क्या प्रेस करना है, प्रोसीड टू अप्लाई ऑनलाइन। जब आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं फिर आपके पास एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो ओपन हो जाता है। बस अब आपने इस पर क्या करना है, इन्फॉर्मेशन को फिल करना है और साथ में अगले अगले स्टेप पर चलते जाना। इन्फॉर्मेशन फिल कीजिए और सबमिट के ऊपर प्रेस कीजिए। फिर उसके बाद जो प्रोसीजर है वो वही हो जाएगा जो आप पहले ही फॉलो करते आए हैं। बस मेन ये है, इस बार आपने यूजीसी की साइट पर नहीं जाना, सीबीएसई की साइट पर नहीं जाना, आपने एनटीए की साइट पर जाना है और एक अलग से आपको ऑप्शन आएगा टीचिंग का और उस पर क्लिक करके आपने इसको फिल करना है। आई होप फ्रेंड्स आपको ये वीडियो जो है वो यूज़फुल लगेगी। अगर यूज़फुल लगी है तो please subscribe to my channel and share my videos.